Hello everybody, welcome to the another video of GDC PHARMA JOBS. आज मैं आप सभी के सामने एक ऐसा जॉब लेकर आ रहा हूं, एक ऐसा जॉब आपको यहां पर डिस्कस करने जाऊंगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर कैंडिडेट्स को ही लिया जा रहा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, इसमें सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ बैचलर स्टूडेंट्स ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ कोई मास्टर के स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपको एक साल या इससे ज़्यादा का कहीं भी किसी भी कंपनी में अगर एक्सपीरियंस है या अगर आप एज ए ट्रेनी वहाँ काम किए हैं तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। ये सारे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं इस जॉब के। देखते हैं कहाँ से जॉब आई है, कैसी जॉब है, क्या कुछ नोटिफिकेशन रहने जाएगा और कैसे हमें यहाँ पर अप्लाई करना है। ये पोस्ट आई हुई है एनएलसी से। एनएलसी इंडिया की एक नवरत्न कंपनी है जिसका फुल फॉर्म बात करूं मैं Neyveli Lignite Corporation India Limited हो जाएगा। एक कोल माइनिंग कंपनी है जो इंडिया के नवरत्न कंपनीज में आती है। यहाँ पर आपको एक बहुत अच्छा, अ, स्कोप मिल सकता है। जिन स्टूडेंट्स ने सोचा है कि जो अगर अभी हाल ही में जो पास आउट हुए हैं 2019 से लेकर 2023 तक जिन्होंने अपना बैचलर इन फार्मेसी कंप्लीट किया है, उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी भी अच्छी खासी रहने जा रही है, 15,000 प्लस सैलरी आपकी रहेगी और साथ ही साथ ये एक साल का ही बस ड्यूरेशन का रहेगा। ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस का जॉब है। एक साल तक आपको ट्रेनिंग एज ए ट्रेनी यहाँ पर आपको काम करना पड़ेगा और फैसिलिटीज भी यहाँ बहुत अच्छी रहती हैं। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले इनके, अ, Official website पर पहुंच लीजिएगा। एनएलसी सिंपली आप सर्च करना है, एनएलसी सर्च करेंगे गूगल में, ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें आपको कैरियर ऑप्शन में जाना है। अब देखिए कैरियर ऑप्शन में हमने क्लिक किया और किस तरीके का जॉब है, तो एज ए ट्रेनी जॉब है, तो आपको ट्रेनी सेक्शन में जाना है और यहाँ पर ट्रेनी एंड अप्रेंटिस जैसे पहुंचेंगे यहाँ पर देख लीजिए आ रहा है ट्वेल्थ वन टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर और डिटेल एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। ठीक है, ये कल ही का नोटिफिकेशन आया हुआ है, इसे यहाँ पर क्लिक करके आपको Official Pdf यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और इसे डाउनलोड करके आपको जरूर से हर एक पॉइंट, हर एक इंस्ट्रक्शन को आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर रीड आउट करते हुए चलना है। चलिए देख लेते हैं कहाँ से आई हुई है जॉब। तो एनएलसी हो गया आपका। अब यहाँ पर बहुत सारे ऐसे पोस्ट आए हुए हैं, लेकिन आपको फार्मेसी पर चलना है। ठीक है, नाइन्थ नंबर फार्मेसी। तो कितने पोस्ट हैं यहाँ पर? कुल आपके 14 पोस्ट यहाँ पर रहने जा रहे हैं। ठीक है, आज ही का नोटिफिकेशन है ये, 14 पोस्ट टोटल यहाँ पर रहने जा रहे हैं। आप यहीं पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। सैलरी की बात कर लें तो 15,028 रुपीज़ पर मंथ सैलरी बनेगी और साथ ही साथ क्या हो रहा है, ये एक साल का ड्यूरेशन रहेगा। ठीक है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर आपका ट्रेनिंग रहेगा, एक साल का ड्यूरेशन आपका रहेगा। अगर यहाँ से अगर आपने ट्रेनिंग भी ले लिया, एक अच्छी सैलरी भी आपको मिल गई, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल चीज़ें हो सकती है। आप अपने सीवी में से ऐड करेंगे तो एक अच्छा खासा इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ सकता है।
नेक्स्ट बात करते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। सबसे पहले बात करते हैं तो फॉर फार्मेसी यहाँ पर बता दिया गया बैचलर ऑफ फार्मेसी, ठीक है, बी फार्म के स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं, इतना तो कंफर्म हो गया है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर देखिएगा अदर एलिजिबिलिटी रिक्रूटमेंट जैसे यहाँ पर पहुंचेंगे पॉइंट बी में, तो यहाँ पर क्या बताया गया है इसे ध्यान से देखना है। Candidate should not have completed post graduate qualification, it means masters के स्टूडेंट्स यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते, ना ही डिप्लोमा वाले कर पाएंगे, ना ही मास्टर्स वाले कर पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ बैचलर इन फार्मेसी अगर आपने बी फार्म किया है तभी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। साथ ही साथ क्या बताया गया, candidate should have passed the qualifying exam in 2022, 2029 to 23, इस बीच में आपका बी फॉर्म कंप्लीट होना चाहिए तभी जाकर आप एलिजिबल हैं। साथ ही साथ बता दिया गया आप किसी भी तरीके के कहीं भी ट्रेनिंग में आप ना रहें। Candidate should not have experience of 1 year और मोर इन एनी जॉब, किसी भी जॉब में आपको एक साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। It means आप पूरी तरीके से फ्रेशर कैंडिडेट्स होने चाहिए, ठीक है। फिफ्थ नंबर पर ध्यान रखेंगे तो ऐसे कैंडिडेट्स यहाँ अप्लाई कर सकते हैं जो कि Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana, Kerala, Karnataka and union territory of Lakshadweep यहीं से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। यही एरिया, इसी एरिया के कैंडिडेट्स ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया के बाकी स्टेट्स के यहाँ पर कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो देख लीजिए, अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हैं तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, जरूर से यहाँ पर अप्लाई करें, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर्स को लिया जा रहा है। तो ऐसा कोई कंपटीशन नहीं रहेगा कि अगर, अ, यहाँ वर्क एक्सपीरियंस वाले आ रहे हैं, एक्सपीरियंस पर्सन आ रहे हैं, तो यहाँ पर प्रेफरेंस वाले जो अदर जॉब्स में होता है, यहाँ ऐसा सिस्टम नहीं है। आपके लिए बहुत ईजी तरीके से यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं और क्या कुछ हमारे लिए जरूरी हो रहा है। इंस्ट्रक्शन टू द कैंडिडेट्स, इसे आपको पढ़ते हुए चलना है। मेथड ऑफ सिलेक्शन, तो मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा? Selection will be based on the percentage of the marks scored by the candidate in qualifying D form और बी फॉर्म। आपको यहाँ पर बी फॉर्म लेकर चलना है, ठीक है। तो आपको क्या आ रहा है यहाँ पर, कैसा आपको सिलेक्शन किया जाएगा, जैसा आपने अपने, अ, बैचलर इन फार्मेसी में आपने ज-, जैसा स्कोर किया है, आपके मार्कशीट के बेसिस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। एक मेरिट लिस्ट बनेगी और यहाँ से आपका सिलेक्शन होने जाएगा। क्लियर है। एप्लीकेशन प्रोसीजर बता दिया गया, आपको अप्लाई कब करना है और कैसे अप्लाई करना है। तो देखिए आज का ही नोटिफिकेशन है, 12 जनवरी का ही आया है, लेकिन ये बता दिया गया कि आपको जो अप्लाई करने के लिए स्टार्टिंग डेट रहने जा रहा है 18 जनवरी। अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। 18 जनवरी सुबह 10 बजे से एप्लीकेशन स्टार्ट होगा और कब तक इसका लास्ट डेट रहेगा तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024, और, अ, टाइम भी बता दिया है शाम के 5 बजे तक, ठीक है। तो इसका आपको खास ध्यान रखना है। अब बात करते हैं सर अप्लाई कैसे करना है। तो एप्लीकेशन के लिए भी आपको यही बता दूं, सिंपल सा प्रोसीजर है।
आपको वापस से इसी पोर्टल पर पहुंच जाना है और यहाँ पर अभी जैसे यहाँ आप देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन दिखा रहा है, ठीक है, अप्लाई ऑनलाइन दिखा रहा है क्योंकि इस पोस्ट के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्या बताया गया कि एप्लीकेशन कब से चालू होगा, इस पोस्ट के लिए अभी कब से एप्लीकेशन स्टार्ट होगा, तो ये हो रहा है आपके एटीन्थ जनवरी। तो यहाँ पर ज-, जैसे एटीन जनवरी आएगा यहाँ या नीचे की ओर यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक आ जाएगा। जब ये आएगा तो एक और वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा कि कैसे आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, तो आप वहीं पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सा प्रोसीजर है, आपको ये भी पता चल गया कि कहाँ से आपको एप्लीकेशन करना है। अब यहाँ पर खास ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपको ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों पर चलना है। आपको ऑनलाइन अप्लाई तो करना ही है, साथ ही साथ इस लाइन को आपको ध्यान से पढ़ना है। Complete the application form and take a print out of the registration form. आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आपका जो कंफर्मेशन फॉर्म आएगा उसका एक प्रिंट आउट आपको ले लेना है और प्रिंट आउट को the registration form duly signed should be submitted by post to the General Manager Learning and Development Center NLC India Limited. इस एड्रेस पर आपको पहले इस एप्लीकेशन फॉर्मेट को, इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आपको प्रिंट आउट लेना है, उससे आपको यहाँ पर साइन करना है और साइन करने के बाद इस एड्रेस पर आपको बाय पोस्ट भेजना भी पड़ेगा। और इस एड्रेस पे पहुंचने का लास्ट डेट रहने जाएगा सिक्स्थ फरवरी 2024 शाम के 5 बजे, ठीक है। 6 फरवरी दो हज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर, ये थोड़ा मिस्टेक लिखा है इनके साइड से, 23 हो गया, 24 रहेगा और इस डेट पर पहुंच जाना चाहिए और लास्ट समय होना चाहिए, ठीक है। लास्ट समय का भी आपको ध्यान रखना है। तो इसके ऑफ ऑनलाइन के साथ साथ आपको ऑफलाइन भी अप्लाई यहाँ पर करना पड़ेगा। अब एक बात का और ध्यान रखना है, जो आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्मेट भेजेंगे, आप जो अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म भेजेंगे उसके साथ आपको इन डॉक्यूमेंट्स को भी अटैच करने हैं, इनके फोटो कॉपीज भी आपको अटैच करना है सेल्फ अटेस्टेड के साथ। मतलब आपका जो यहाँ डॉक्यूमेंट रहेगा, जितने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर बताए गए हैं आपको लिखना है सेल्फ अटेस्टेड और उसके नीचे आपको खुद से साइन करना है। It means मैं खुद से अपने डॉक्यूमेंट्स की संतुष्टि रखता हूँ, ये मेरे द्वारा सेटिस्फाइड है, तब जाकर मैं इसे आगे बढ़ा रहा हूँ। ट्रांसफर सर्टिफिकेट आपको देना है, कम्युनिटी सर्टिफिकेट्स जिसमें आप जिस कास्ट से बिलोंग कर रहे हैं आपका कास्ट सर्टिफिकेट आ जाएगा, डिग्री सर्टिफिकेट्स, ठीक है, आपने जो बैचलर किया है उसके सारे सर्टिफिकेट्स डालिएगा, प्रोविजनल सर्टिफिकेट्स, डिग्री सर्टिफिकेट्स, ये सभी आएंगे। मार्कशीट्स फर्स्ट टू लेकर एट सेमेस्टर के मार्कशीट, दोनों में अंतर रखिएगा, डिग्री सर्टिफिकेट अलग चीज है, मार्कशीट अलग चीज है, इसे भी आपको यहाँ पर अटैच करना है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स में आ रहे हैं तो इसका रजिस्ट्रेशन, इसका सर्टिफिकेट अप्लाई करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ से भी प्रूफ आपको देना है। Format showing method of arrival, percentage of marks, ठीक है, कैन बी डाउनलोडेड। ये ज-, मतलब जा-, जैसा आपका मार्क्स बन रहा है, सीजीपीए में बन रहा है, परसेंटेज में बन रहा है, उसके बेसिस पर भी उसका भी आपको प्रूफ देने के लिए यहाँ पर एक फॉर्मेट डालना पड़ेगा।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पर क्या बता दिया गया कि इनका रिजल्ट या शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स जो या सिलेक्टेड कैंडिडेट्स जो होंगे उनका रिजल्ट कब आ रहा है, तो नाइनटीन्थ फरवरी 2024, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट डेट्स का जरूर से ध्यान रखते हुए चलेंगे। पोर्टेबल डेट ऑफ ज्वाइनिंग, अब देखिए ये भी बता दिया गया कितना फास्ट इनका रिस्पॉन्ड है कि तुरंत तुरंत सिलेक्शन हो रहा है, तुरंत ही नोटिस निकला, तुरंत ही एप्लीकेशन फॉर्म भरने का डेट आ गया और इसके बाद यहाँ पर रिजल्ट का भी डेट बता दिया गया, साथ ही साथ ट्रेनिंग कब से चालू होगा ये तक बता दिया गया। चलिए क्या आ रहा है यहाँ पर, टेंटेटिव कब से आपका ट्रेनिंग चालू हो सकता है, तो 23 फरवरी 2024 से 29 फरवरी 2024 के बीच आपका कंफर्मेशन हो जाएगा कि किस दिन से आपको ट्रेनिंग पे जाना है। तो आपको यहाँ पर, अ, मेनली इनके इंपॉर्टेंट डेट्स को ध्यान में रखते हुए चलना है। 18 तारीख से आपका एप्लीकेशन स्टार्ट होने जा रहा है, 31 जनवरी लास्ट डेट रहेगा। 6 फरवरी को आपको ऑफलाइन यहाँ 6 फरवरी तक सबमिट कर देना है। रिजल्ट आ रहा है 19 फरवरी और आपका ज्वाइनिंग या ट्रेनिंग कब से चालू हो सकता है, तो 23 टू 29 फरवरी 2024 के बीचों बीच, ठीक है। तो ये इस नोटिफिकेशन में हर एक चीज आई थिंक सो आपके लिए पूरा क्लियर हो गया होगा। और इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरीज है, तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में यहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं। आपके हर एक क्वेश्चन को मैं यहाँ पर सॉल्व करने की भरपूर प्रयास करूंगा। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को और डाउनलोड कर लें GDC CLASSES APP from the Play Store. Thank you all.